सब्सक्राइब कीजिए AstroGgemini channel को और बेल का बटन ज़रूर दबाइए ताकि नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको जल्द से जल्द मिल पाए। नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ आपके अपने channel AstroGemini the cosmic healer में। आज मैं बात करने वाला हूँ कि अंक jyotish से कैसे जाने कि गर्भ में लड़का है या लड़की। यानी बहुत ही ये सिंपल फॉर्मूला है, हालांकि इसका इफेक्ट सटीकता से अगर बताया जाए तो वो कुंडली द्वारा ही बताया जा सकता है। अदरवाइज एक छोटा सा ट्रिक है अंक jyotish में, या एक तरह से समझ लीजिए कि छोटा सा फॉर्मूला है जिससे आप पता लगा सकते हैं, संभावनाएं लगा सकते हैं कि लड़का है या लड़की, यानी गर्भ में, गर्भवती स्त्री के गर्भ में लड़का है या लड़की। सबसे पहले 1 से लेकर, यानी जो अंक स्टार्ट होते हैं 1 से लेकर 108 तक किसी भी नंबर में, यानी 1 से लेकर 108 के बीच में जितने भी नंबर आएंगे उनमें से कोई एक नंबर ही लेना है, कोई एक नंबर। यानी सपोज आपने इन सब में से, यानी 1 से लेकर 108 के बीच में नंबर लिया 66, यानी 66। अब इसमें आपको बहुत सिंपल सा चीज करना होता है, जो कोई भी आप नंबर लें उसमें माइनस करना होता है 26, 26। मतलब 1 से लेकर 108 के बीच में कोई भी अगर नंबर लें उसमें से 26 को माइनस करना होता है। 26 माइनस करने के बाद जो आएगा 0, 6 में से 2 गया 4, 40। अब इस 40 को आपको डिवाइड करना है, भाग देना है 3 के साथ। 3 1 3 1 0, 3 3 9 1, यानी आपका जो शेषफल है वो 1 है। हमें इसको ध्यान नहीं देना है। जो यहाँ पर रिजल्ट आया है या डिवाइड करने के बाद 13 आया है, 13 आया है, इस पे हमें कोई भी ध्यान नहीं देना। हमें सिर्फ और सिर्फ ध्यान देना है शेष में, यानी कि जो भाग देने के बाद शेषफल आता है उसको ध्यान देना है। तो अगर आपके गर्भ में लड़का है या लड़की है उसका अगर पता लगाना है तो ये वाला फॉर्मूला आप यूज़ कीजिए। इसमें अगर 1 आता है लड़का होने की संभावना। 2 आता है लड़की होने की संभावना। और अगर 0 आता है तो गर्भधारण में बाधा। कोई भी डिजिट अगर आप सेलेक्ट करते हैं उसमें से अगर 26 माइनस करके उसके बाद जो शेष आता है उसमें 3 डिवाइड करते हैं तो उसके बाद जो भी शेष आता है वो 1, 2 या 0 ही आएगा, उसके अलावा और कोई दूसरा नंबर नहीं आएगा। इन तीनों में से कोई एक अगर आता है, सपोज किसी का शेषफल 2 आए तो ऐसे लोगों को लड़की होने की संभावना ज़्यादा रहेगा, और अगर 0 आए तो वो गर्भ बहुत अच्छा नहीं रहेगा, या फिर वो मिसकैरेज होने की संभावना रहेगी, या फिर गर्भधारण में समस्याएं आएंगी। तो आप भी देखिए अपने हिसाब से, यानी 1 से लेकर 108 के बीच में कोई एक संख्या आप सिलेक्ट कीजिए, चूज कीजिए, उसमें 26 माइनस करके 3 से डिवाइड कीजिए। तो उसके बाद जो शेषफल आता है उसी को आप समझें कि विवाह के बाद संतान योग की जो स्थिति है वो लड़का हो गया लड़की का जो स्थिति है वो इस प्रकार से आप अनुमानित रूप से निकाल सकते हैं। वैसे तो गर्भ में लड़का है या लड़की है इसका निर्धारण हम कुंडली द्वारा ही कर सकते हैं। कुंडली सर्वश्रेष्ठ होता है। Date of birth, place of birth और टाइम ऑफ बर्थ अगर किसी का नहीं है तो वो फॉर्मूला ये यूज़ कर सकते हैं, या फिर जिनके पास date of birth, place of birth और टाइम ऑफ बर्थ है तो ऐसे लोगों को हमेशा अपने कुंडली को ही फॉलो करना चाहिए, क्योंकि कुंडली ही सर्वप्रथम है, कुंडली ही सर्वश्रेष्ठ है। कुंडली के ऊपर क्यों कुछ नहीं होता। jyotish में कुंडली ही सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि उसमें पूरी तरह से डिटेलिंग में उसका फल निकालकर उसमें क्या क्या स्थितियां बन रही है उस हिसाब से फलादेश होने की वजह से वो बिल्कुल सटीकता से फल देता है। और कुंडली में पंचम भाव में कौन से ग्रह की स्थिति है, पंचम भाव जो है वो किस ग्रह का घर है, ये भी डिपेंड करता है कि ऐसे लोगों को लड़का होगा या लड़की होगा।
तो जिनके पास कुंडली नहीं है वो ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाएं। सब्सक्राइब का बटन दबाते वक्त ऊपर घंटी का बटन दबाएं और साथ में ऑल का भी बटन दबाएं ताकि मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको जल्द से जल्द मिल पाए। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।